नमस्कार जहिंद वंदे मातरम दोस्तों आप सभी का स्वागत है आपके अपने इस लाइप क्लास कंदर हम आपको आर्मी से समंदी टॉप 21 इंपोर्टेंट जीके और जेस का मिक्स कोचन पर लेकर किया है जो आपके पिछले एक्जाम में बहुत बार पूछा गया लागतार जो कोचन पूचा है वही प्रसन हमने इंक्लूट किया तो आपसे रिक्वेश्ट है वीडियो को पूरा देखना है और लास्ट में कोमेंट करके बताने कि आपका टॉप 21 कोचन में कितना कोचन सही है जिनका अब इक्जाम 28 फरोड़ी को है उनके लिए बहुत इस संदर है तो वीडियो को पूरा देखना है और कम से कम आपको 18 प्रस का सही जवाब देना है तो चले पिना किस टाइम वेश्ट करते हैं बरहिंग अपने फ़र्स्ट कोचन की ओर फ़र्स्ट कोचन बहुत एच्छा और सांदर कोचन आपसे पूचा है वे नीच वर्ड़ एट्स डे आपका एक दिसंबर को मनाया जाता है निकिसका राइट एंसर जो होगा आपका ऑप्सन से बिल्कुली राइट हो जाएगा तो बरेंगे नेस्ट कोचन दो नंबर कोचन के और दो नंबर कोचन आप लोगों से पूचा है वे रड़ एट्वाटर्स ऑप दे उनाइटेड न हो जाएगा अगर आप से कोचन पूचता है कि सन्युक्त राठसंग का अस्थापना कभवा था तो इवेनों का अस्थापना जुगा था आपका 24 अक्टूबर 1945 को कभवा था 24 अक्टूबर 1945 को था इसा भी आपको ध्यान में रखना है तो बढ़ेंगे नेस्ट कोचन ती में बताना एं तो किन आफ्डिका का फूर मर्त हुट होता है वह आपका सेंटर पर साइंडियाग कि कि discovery of India किसमें लिखा था जल्दी से बताना है discovery of India किसके द्वारा लिखा गया है option आपका जुहाल ना नहरू, option महात्मा गांधी, option से सौर परी राधा कृष्णन ने या option राज जेंद्र परसादू देखेगा discovery of India जो लिखा गया है आपका जुहाल ना नहरू के द्वारा लिखा गया निकि इसका right answer जो होगा आपका option ने बिल्कुल ही right हुजएगा तो बरसे next question पांच नंबर question को और पांच नंबर question आपसे पूछा है वाटी जब flying ferry called है निकि उरन परी किसे कहा जाता है question बहुत एच्छा है जल्दी से इसका right answer में live chat में बताना है option आपका पिटिवसा option भी कर पुडि ठाकूर option सी कपिल देव या option डी टीपर कासम तो देखें ओरन परी जो कहा जाता है वापका पिटिवसा को कहा जाता है आपका कपिल देव को कहा जाता है इसे भी आपको ध्यान में रखना है तो बहुत एच्छा question बहुत एच्छा question पूछा यह question आपके exam में बहुत बार पूछा गया है question आपसे पूछा है how long is the national anthem song यानि कि राष्ट गान कितने समय में गाया जाता है option आपका 48 second, option B 54 second, option C 52 second या option D 65 second तो देखेगा राष्ट गान काने कि समय अवदी जो होती है और आपका लगभग 52 second का होता है निकि इसका right answer जो होगा आपका option से बिलकुली right हो जाएगा राष्ट गान जो लिखा गया भारत का राष्ट गान जो लिखा गया है आपका रविना टैगोर के द्वारा लिखा गया है इसे भी आपको ध्यान में रखना है तो बरते हैं next question साथ नंबर question को और साथ नंबर question आपसे पूछा है in which division do seasonal events और क्यों रहने कि मौसमी घटना है किस मंडल में घटित होती है तो बहुत एच्छा है जली से बताने कि मौसमी घटना है किस मंडल में घटित होती है ऑप सरफ चोब मंडल आपसे मंद्य मंदल और भात नंबर question और आप लोगो से पूछा है फाउंडर ओफ लोडी दैंस्ट यानिकि लोधी वन्स का संस्थापक कौन था उप्सन अपका बहलो लोधी ऑप्सन भी ग्यासुदिन तुगलक उप्सन यहां पर खरीच कहना या उप्सन भी कुतुब दिन एबक तो जल्दी से बताना है लोधी वन्स का स्थापना किसके द् किया गया है तो घुलां मोंस के शृपना द्वर किया गया था उपका इबक के द्वारा किया गया था इसे भी आपको ध्यान पर होताना के बतान कि राजधानी कहां पर होता है है और थे कि आता है जो आपका zu Ron 1983 होता है नहीं कि आपका कोल्कप कर तो आपको बताने कि रावल पिंडी एक्सप्रेस कौन कहलाता है और आपका सोईब अक्तर जाने जाते हैं निकिसका राइट एंसर जोगा आपका ऑप्संडी बिल्कुली राइट हो जाएगा और टर्विनेटर के नाम से जाना जाता है इसे भी आपको ध्यान में रखना है तो बहुत बहुत बार पूचा गया है कि बिलिंदा वन गार्डेन कहां इस्तिता जलिए से बताने कि बिलिं बहुत बहुत बार पूचा गया है तो जल्दी से बताना है कि भारत में दिया जाने वाला वीरता का सरोच पुरुसकार जो होता है इसका राइट एंसर जोगा वह आपका ऑप्सन ने परम बिल्कुली राइट हो जागा तो बहुत बहुत है अगर आपने तक वीडियो लाइक नहीं किया है तो जाकर कर जल्दी से एक एक लाइक कर दिए गोट चैनल को सब्स्क्राइब भी कर लिजेगा और मैं आपको टेलिग्राम में बहुत सारा पीडिये आपको बिल्कुल फ्री में दिया तो आप टेलिग्राम का लिंग मैं दे दूगा फॉस्ट कमेंट म अब्स में जो होता है वह आपका मिथ्यन मुखेता पाया जाता है यह इसका राइट एंसर जोगा आपका उप्सने बिल्कुली राइट हो जागा तो बरिंगे लिए ने फोचन चौटर नंबर पोचन को चौटर नबर पोचन आप लोगों से पूचा है वाट डिजट आर क लए इसे चुछों होता है तो अपको साहर अने को बिल्कूल h1 है तुक कोई नहीं तो देखार लेक्ट का यहां पर आपका एंसर डिलाइट हो जगा है कि दही में जो पाया जता है आपका लेक्टिक अमने पाया जाता है इसे आपको ध्यान में रखना है तो बढ़ते हैं नेस्ट कोचन 16 नंबर कोचन को बहुत इच्छा कोचन पूचा है इसका राइट एंसर आप कॉमेंट करके बताना है कोचन बहुत एच्छा है जल्दी से बताना कि डाइनमाइट का विसकार किसके द्वारा किया गया है तो देखेगा आपका अलफ्रेड नोबिल के द्वारा किया गया थैनिक इसका राइट आंसर जो हो का आपका ऑपसन है बिल्कुली राइट हो जागा तो बढ़ते हैं नेस् सब्सक्राइब कर लिजेगा और कम से कम दो या कर सकते हो हमारे ली सबीक्राइब कर सकतों में अ मिलता है तो यह बहुत आप कि वहाँ पर मैंने आपका बहुत सारा पीडिया बिल्कुल फ्री में दिया जो आपके एक्जाम में आने का पूरा पूरा चांस है और बहुत ज्यादा उर्जन पेपर भी संट किया तो जाकर कर टेलिग्राम गुरूप जान करना टेलिग्राम का लिंक है नीचे तो आप जाक को सिका का सब्सक्राइब कर न कि सब्सक्राइब कर दी कि आते हैं के हैज सब्सक्राइब को करना पर तुछ होई नहीं तो दखी का सुने की सुत rat जो ना पगता है वह आपका carrot में आप 모양 जाता है नहीं किसका right answer झोगा آپका option number b जाती है पर आपका बिल्कुल हो जागा तो लिटा किस नंबर question को किस नंबर question हमार आज का last question है कोचन अप पूच्छा है के वाई वान के गति किसमें मापे जाती है जल्द से बताने कि वाई वान की गति कि मापा जाता है अप्सन एक है अल्टिमीटर ऑप्सनि और मीटर अप्सन मिलें तो से ह्थम की आपको जो और रहा और अच्यut명 क्या है रखता है तो आपको वीडियो पतंने यह घ्लाइक्ट कर दूंस्टु यार आपके एक लाइक से बहुत मोटीवेशन मिलता थो जाते आते एक लाइक कर दिजयगा और चैनले को सब्सक्राइब भी कर लेना और टेली ग्राम गुरुप आप जरूर से जरूर जोन करना वहां पर मैंने आपको बहुत सारा पीडियेप दिया तो आप टेली ग्राम गुरुप जयन करना तो आज के लिए थैंक्स पर वाचिंग दिस वीडियो चैहिंच भारत